नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अखिलेश चौहान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, भूमि विधि के इस सेगमेंट में हम आज आपको बताने जा रहे हैं सरकारी पट्टेदार। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट लीजेस। जैसे कि आप लोग जानते हैं, सरकारी पट्टेदार उत्तर प्रदेश भूमि सुधार संशोधन अधिनियम के अंतर्गत धारा 133 को जोड़ी गई है, जिसमें यह बात अंतर्विष्ट है कि संक्राम्य अधिकार वाले भूमिधर, असंक्राम्य अधिकार वाले भूमिधर तथा आसामी के अलावा चौथी किस्म का जोतदार सरकारी पट्टेदार यानी गवर्नमेंट लीजेज का होगा। पट्टेदार राज्य सरकार द्वारा प्रदान की गई भूमि को पट्टे यानी लीज की शर्तों में प्रतिबंधों के अधीन धारण करता है तथा उसे भूमि के भूमि में अन्य जोतदारों के समान भूमिधरी, सीरदारी या आसामी के अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। इस प्रकार के जोतदार के ऊपर अधिनियम के उपबंध प्रयुक्त नहीं होते हैं, किंतु इस प्रकार के पट्टेदारों को ग्राम सभा की भूमि पर आवंटियों की भांति बेदखली के विरुद्ध संरक्षण प्राप्त होता है। यदि किसी सरकारी पट्टेदार की भूमि पर कोई अनधिकृत व्यक्ति कब्जा कर लेता है तो पट्टेदार को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि यह सहायक कलेक्टर के समक्ष रिपोर्ट करे, जिस पर संबंधित अधिकारी उक्त पट्टेदार को उसकी भूमि का कब्जा अनाधिकृत व्यक्ति से वापस दिलवा देगा। यदि कोई अनाधिकृत व्यक्ति किसी सरकारी पट्टेदार की भूमि पर कब्जा कर लेता है तो उक्त कब्जाधारी का अपराध असंज्ञेय एवं अजमानती यानी कि नॉन बेलेबल प्राकृतिक का होगा, जिसका निस्तारण प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत सरसरी तौर पर बाई समरी ट्रायल किया जाएगा। यदि कोई व्यक्ति सरकारी पट्टेदार की जमीन पर पुनः कब्जा दिलाए जाने के पश्चात हस्तक्षेप करता है तो उसे दो वर्ष का कारावास अथवा कम से कम तीन महीने कारावास एवं तीन हजार रुपये तक के जुर्माना से दंडित किया जाएगा। तो दोस्तों, हमें आशा है कि आप लोग इस वीडियो को समझ गए होंगे कि सरकारी पट्टेदार क्या होता है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा ताकि नई वीडियो आप लोग को मिल सके और अपने ज्ञान का जो है कि डेवलपमेंट हो सके। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।